Hello friends, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों बात करते हैं what is post operative monitoring protocol for rhinoplasty nose surgery. Rhinoplasty surgery के बाद क्या वो इम्पोर्टेंट बातें हैं जो हमें सर्जरी के बाद ध्यान रखनी चाहिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से दिए कि बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे। सो, दोस्तों जैसे आप सबको पता है, राइनोप्लास्टी इज ए रीशेप और रिसाइज ऑफ नोज के लिए एक सर्जरी है जिसको बहुत सारे नाम से जाना जाता है। पोस्ट ऑपरेटिव वो कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो हमें जाननी चाहिए हमारे ऑपरेशन के बाद। सबसे पहले हम जानते हैं कि ये जो ऑपरेशन है ये अंडर एनेस्थीसिया होता है, इसमें हमारे को पेन नहीं होता, हमारे को इसमें दर्द नहीं होता और पेशेंट को जो है वो सर्जरी के बाद एक दिन हमें हॉस्पिटल में एडमिट रखना पड़ता है। जब पेशेंट सर्जरी के बाद जब वार्ड में आता है तो उसके नोज़ के अंदर एक जो है वो एक बेसिकली जेलोनेट या बहुत बार हम मेरोसिल का पैक हम लगा के रखते हैं, जिससे जो हमने नोज़ का जो चेंजेज किया है उसकी प्रोटेक्शन के लिए इनसाइड हम नोज़ की कैविटी में लगाते हैं। और दूसरा नोज़ के ऊपर एक छोटा प्लास्टर लगता है जो हमने चेंजेज किए हैं, just give protection to the whatever we do the changes. जब एक दिन के बाद जब पेशेंट की छुट्टी करते हैं, डिस्चार्ज होता है, उसके नोज़ के अंदर का पैक रिमूव कर दिया जाता है, उसको आराम से नोज़ से उसको ब्रीदिंग होता है एंड ऊपर जो नोज़ का जो प्लास्टर है जिसको हम स्प्लिंट बोलते हैं वो कमिंग टेन डेज तक रहता है। अब बात करते हैं जब पेशेंट यहाँ से हॉस्पिटल से जब वो घर जाता है, सबसे पहले बहुत सारे पेशेंट्स के दिमाग में क्वेरी होती है, बहुत सारे पेशेंट जो मेरे आउट ऑफ स्टेट के होते हैं, I am basically from the Rajasthan Jaipur, so उनको रहता है कि सर मैं फ़्लाइट से गुजरात जा सकता हूँ या फ़्लाइट से कोलकाता जा सकता हूँ। Yes, you can go, you can travel by the flight, you can travel by your own vehicle, you can travel by your own bus. Yes, हाँ, नोज़ पे थोड़ा सा हमें कोई इंजरी वगैरह नहीं हो, इसलिए अगर आपको पब्लिक कन्वेंस में जाना है तो आपकी फ्रंट सीट आप अपना प्रेफर कर सकते हैं। बात हो गई। सो आप सबसे पहले तो आप जर्नी कर सकते हैं। इसके बाद दूसरी बात इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है कि हमारा जो नोज़ है थोड़ा सा क्या है सर्जरी के बाद थोड़ा सा सेंसिटिव होता है, क्योंकि नोज़ के अंदर बहुत सारा काम किया जाता है। तो जब हम ट्रेवल करते हैं तो हमें भी we can use a mask. जब इसके बाद आप घर चले जाते हैं तो आप अपना रूटीन जो क्रियाकलाप है वो नॉर्मल जो आपकी डेली एक्टिविटीज़ हैं उससे कुछ थोड़ा डिफरेंट होता है। फर्स्ट खान पान की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो खान पान में क्या है, हमें टाइट चीज़ें, तीखी चीज़ें वो just try to avoid it. आप जो है नॉर्मल जो है कर्ड ले सकते हो, लस्सी ले सकते हो, छाछ ले सकते हो, ठीक है, एंड जो दूध, ब्रेड ये सब ले सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है, पोहे ले सकते हो। बट हमें क्या है जैसे तेज़ चबाने वाली चीज़ें हैं वो नहीं लेनी होती, क्योंकि थोड़ा सा हमारे दांत भी क्या है हमारे सेंसिटिव होते हैं और बहुत बार थोड़ा सा इंजरी का चांस रहता है। इसके अलावा हमें लो स्पाइसी, बहुत ज़्यादा स्पाइसी डाइट नहीं लेना है, हाई स्पाइसी नहीं, लो स्पाइसी हमारे फूड में रखना है। लिक्विड ले सकते हैं, सेमी सॉलिड्स ले सकते हैं। आ, बहुत सारे पेशेंट्स को क्या है, थोड़ा सा नॉन वेज का बहुत ज़्यादा शौक है, so I friends I think you try to avoid it in in I think ten to fifteen days. आप एग ले सकते हैं, ऑमलेट ले सकते हैं, सिंपल जो है एक भुर्जी वगैरह ले सकते हैं, ये सब। एंड आप just you plenty of fruits, हमें फ्रूट्स जो है वो जैसे उसको काट के वो ले सकते हैं, ठीक है ना। बट डायरेक्ट फ्रूट जैसे हम बाइट कर रहे हैं जो है एप्पल को, वो नहीं लेनी चाहिए। ये हो गया हमारी फूड हैबिट्स। इसके अलावा जो नेक्स्ट अदर हैबिट्स हैं दोस्तों, हमें जिम अगर आपको बहुत ज़्यादा शौक है तो आप उसमें ट्रेडमिल कर सकते हैं, बट वेट लिफ्टिंग हमें नहीं करना है क्योंकि हमारे फेस पे प्रेशर होता है। आप वॉक कर सकते हैं, आप घूम सकते हैं, बट अगर आप गार्डन में जाते हैं, कहीं बाहर जा रहे हैं जहाँ पे बहुत सारे पोलन्स हैं and you are more sensitive for allergy, so आपको हमारा मास्क जो है वो ज़रूर लगाना नहीं भूले आप। दूसरा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जैसे बहुत बार क्या है, घर में कोई पेंट हो रहा है, घर में कोई वर्क हो रहा है, घर के अंदर जो है आपको बहुत ज़्यादा कोई डस्ट का है या आपके पेट हैं, तो थोड़ा सा हमें उनसे दूर रहना है, क्योंकि थोड़ा सा जब आपको छींकें आती हैं, क्योंकि जो पेशेंट एलर्जी करते हैं more prone for sneezing, coughing, तो थोड़ा सा क्या है नोज में खिंचाव होता है। ये हो गया आपकी जो डेली एक्टिविटी की जो बात है। आप रीडिंग हमारा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप हम आपका जो स्पेक्स हैं वो भी आप लगा सकते हैं। आ, इसके अलावा पब्लिक अपीयरेंस की हम बात करते हैं, हम बहुत सारे पेशेंट हैं, सर मैं बाहर जा सकता हूँ, मैं ऑफिस जा सकता हूँ। ये एक इम्पोर्टेंट दोस्तों टेन डेज टेन डेज का जो टाइम है उसमें because we wear a splint on the nose, जब आप प्लास्टर एक नोज पे लगाते हैं तो थोड़ा सा हमें क्या होता है कि we just discuss regarding the India India में जैसे आप थोड़ा सा प्लास्टर लगा के जाते हैं, एवरीवन आस्क क्या हो गया, क्यों हो गया, कहाँ कराया क्या, that's why so many types of the questions. So I think you can use a mask and अगर आपको जाना है आप जा सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। But three और four days you have the more oedema. बहुत बार क्या है आँख के आसपास में स्वेलिंग आ जाती है, वो हमारा जो प्लास्टर होता है वो प्लास्टर के कारण होता है। और प्लास्टर की इटसेल्फ, जैसे बहुत सारे पेशेंट्स पूछते हैं सर इस प्लास्टर की केयर क्या है, या मेरे को बदलना है क्या, या मेरे के बीच में ये जो है वो हट गया तो मैं करूँगा। डोंट पैनिक, प्लास्टर जो है आपका नहीं हटेगा। वो दस दिन बाद जब पेशेंट डॉक्टर के पास आएगा, जो हमारे पास आएगा, तो उस प्लास्टर को मैं ही हटाऊंगा। यस, इसमें क्या होता है, तीन या चार दिन बाद जब प्लास्टर ड्राई होता है, नोज की स्वेलिंग कम हो जाती है, you just get a space between the plaster and the nose, थोड़ा सा स्पेस क्रिएट हो जाता है, तो हल्का सा प्लास्टर ढीला होता है, बट वो हटेगा नहीं, बिकॉज उसमें क्या तीन लेयर्स होती हैं, नीचे टिंचर बेंजोइन होता है, ऊपर स्टेरी स्ट्रिप्स होते हैं, देन पीओपी होता है, then again the steri strips and small strips of the POP. So usually ऐसे हटता नहीं। आ, दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, बहुत बार जैसे अभी कुछ दिनों पहले मेरे पेशेंट्स हैं, आ, पेशेंट्स आए आके मेरे को कहते हैं I am very sorry, मैं क्या हो गया अभी, कि सर मेरे से रहा नहीं गया, मेरे को मेरी नोज़ की शेप देखने के लिए मैंने प्लास्टर पहले ही हटा लिया कि मेरा नोज़ कैसा होगा। दोस्तों आपको ये गलती नहीं करनी है। You know हमारा जो नोज़ है जो हमने सर्जरी कराया है उसमें एक टाइम है, उसको एक उसको एक टाइम देना पड़ेगा हमें, उसको चेंजेज को एक्सेप्ट करने के लिए, उसमें जो चेंजेज हैं उसको हीलिंग के लिए हमें टाइम देना पड़ेगा। It's not a magic rhinoplasty, because हमें तीन या चार घंटे तक जब सर्जरी चलती है तो हमारी जो स्किन है, क्योंकि हमारी वैसे भी इंडियन जो पेशेंट है उसकी स्किन थिक होती है, तो उसमें क्या कुछ स्वेलिंग्स होती हैं, तो वो धीरे धीरे टाइम होता है उसको सबसाइड होने में, स्वेलिंग कम होने में टाइम लगता है। बट टेन डेज़ बाद जब हम प्लास्टर हटा देते हैं तो आप नॉर्मल पब्लिक अपीयरेंस में सब जगह जा सकते हो। कुछ स्वेलिंग तीस परसेंट होती है, वो एक महीने बाद आते हो तो काफ़ी कम हो जाती है। एंड अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों ऐसे rhinoplasty के बाद एक से डेढ़ साल तक फाइनल जो है नोज़ की जो है स्वेलिंग ख़त्म होती है, बट वो एक नोज़ का काम होता है, वो बॉडी का काम होता है, आपको हमें पता नहीं लगता। बाकी रूटीन what ever you want सब हम हमारा सब कुछ जो है रूटीन कर सकते हो। तो बात करते हैं पोस्ट ऑपरेटिव टेन डेज़ का वो टाइम क्रूशियल है जब आपके नोज़ के ऊपर प्लास्टर रहता है। इसके बाद आप जो है अपना रूटीन वर्क आप सब कुछ कर सकते हो। पोस्ट ऑपरेटिव प्रोटोकॉल की बात करते हैं, एक बार टेन डेज़ पे आपको दिखाना होगा प्लास्टर हटाने के लिए, उसके बाद एक महीना और एक महीने के बाद आपको कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, बट फाइव मंथ पे और वन ईयर पे usually we call to my patient just उसको चेंज को देखने के लिए। सो, दोस्तों ये वो बातें हैं जो आपकी rhinoplasty surgery के बाद आपको ध्यान रखना है, क्या खाना है, कैसे रखना है, कैसे एक्टिविटीज़ आपकी करनी है, क्या प्लास्टर की केयर है। So you just focus all these things and आप सर्जरी कराने से पहले अपना ये टाइम और ये सारा सारा फ्रेमिंग हमें देखना चाहिए। एंड इसके अलावा भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, just you ask me on my YouTube page and Facebook page, and definitely ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत यूजफुल होगी। You can to share to your friends and family and colleagues just to create awareness regarding the post operative care of rhinoplasty और post operative protocol. Thank you.